नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। Comptroller and auditor general of India यानी कि cag के द्वारा भारत की एक बहुत ही बड़ी योजना में मल्टीपल स्कैम्स को एक्सपोज किया गया है। जिस योजना की हम बात कर रहे हैं that is the ayushman bharat yojana, जो कि भारत की ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ स्कीम मानी जाती है। जो रिपोर्ट सामने आई है इसमें बताया जा रहा है कि कई बार ऐसा हुआ कि जो लाभार्थी थे, जो बेनिफिशरीज थे, उनके डेड होने के बाद भी उनको कई सारी पेमेंट्स करी गई हैं। कई बार यह भी देखने को मिला है कि एक-एक मोबाइल नंबर से ज्यादा लोगों को रजिस्टर किया गया है, बल्कि एक शॉकिंग जो रेवलेशन सामने आई है उसमें यह है कि अप्रॉक्सीमेटली एक मोबाइल नंबर से साढ़े सात लाख लोगों को रजिस्टर किया गया है और इवन आधार नंबर पर भी, एक-एक आधार नंबर पर भी दो-दो कार्ड्स हमें देखने को मिले हैं। आप लोग यहां पर देख पाएंगे ये रिपोर्ट जो है कल ही सामने आई है और इस रिपोर्ट को राज्यसभा में टेबल भी किया गया है, जिसमें कि ये सारी की सारी जो डिस्क्रिपेंसीज हैं ये सामने पेश करी गई हैं। CAG reports 7.5 lakh recipients linked to a single number. यहां पर देख पाएंगे patients who are shown as dead, they are also getting the treatment, उनको यहां पर भुगतान भी किया जा रहा है, जो बेनिफिट्स हैं, जो पेमेंट्स हैं उनके खातों में जा भी रही हैं। उसके बाद यहां पर भी देख पाएंगे एक मोबाइल नंबर से जुड़े साढ़े सात लाख लोग, एक आधार नंबर पर बने दो कार्ड, ये सारी की सारी डेटा एरर्स और गैप्स हैं जो कि cag के द्वारा इस मेजर रिपोर्ट में, इस ऑडिट रिपोर्ट में इनको सामने लाया गया है। बात करेंगे इन्हीं सब चीजों के बारे में डिटेल में, क्या-क्या एग्जैक्टली चीजें हैं जो कि सामने लाई गई हैं और इन चीजों की वजह से कैसे इंक्लूजन और एक्सक्लूजन एरर्स की हमें दिक्कतें देखने को मिलती हैं, वो भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहेंगे कि आने वाले 17 अगस्त से, यानी कि आज से एग्जैक्टली एक हफ्ते बाद आपके लिए नया उड़ान बैच लाया जा रहा है। अगर आप पुराने बैचेस में एनरोल नहीं कर पाए, अब आपके पास मौका है, आप इसमें एनरोलमेंट कर सकते हैं। काफी अच्छे डिस्काउंट ऑफर्स चल रहे हैं, मात्र चौरासी सौ बीस रुपए में आप इस संपूर्ण बैच में एनरोल कर सकते हैं, जिसमें कि जीएस, सीसैट और टेस्ट सीरीज सभी चीजें आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी। और मेरे द्वारा इस बैच में आपके लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की कंप्लीट कवरेज करवाई जाएगी। Space tech, defence tech, biotech और इंफॉर्मेशन टेक जैसी सभी चीजें इसी बैच में कवर करवाई जाने वाली हैं। अगर आप Combo लेना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, जिसमें कि जीएस और ऑप्शनल का Combo अवेलेबल होगा। इसमें ऑलमोस्ट जो मेजर ऑप्शनल्स हैं वो अवेलेबल करवाए गए हैं, हिस्ट्री, एंथ्रो, ज्योग्राफी, पीएसआईआर। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इन कॉम्बोज में भी एनरोलमेंट ले सकते हैं in only and only 14,300 rupees. ध्यान रखिए, अगर आप इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट चाहते हैं तो you can use my coupon code ANIUPSC। इनमें एनरोल करने के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। ऑल्सो बच्चों की डिमांड के बाद हमने Pathfinder Pass को भी अनाउंस किया है, जिसमें कि Pathfinder की जितनी भी जो भी ऑफरिंग्स हैं, अगर आप उन सभी में एक सिंगल पास के थ्रू एनरोल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये दो साल का पास है जिसको आप लोग परचेज कर सकते हैं in only and only twenty five thousand rupees. All right, so CAG के द्वारा मल्टीपल स्कैम्स को अनअर्थ किया गया है इन द स्कीम जिसको हम लोग ayushman bharat के नाम से जानते हैं। इस स्कीम का जो पूरा नाम है that is ayushman bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, A B P M J A Y के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये भारत की ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी health insurance slash assurance scheme मानी जाती है, which is fully financed by the government, यानी कि इसमें सारा का सारा जो खर्चा है, सारा का सारा जो भुगतान है वो गवर्नमेंट के द्वारा ही किया जाता है। ये स्कीम सबसे बड़ी स्कीम इसलिए मानी जाती है बिकॉज ये अप्रॉक्सीमेटली फाइव लैक्स पर फैमिली पर ईयर का कवर प्रोवाइड करती है for secondary and tertiary care. और इसमें यह भी कहा गया था कि अप्रॉक्सीमेटली दस करोड़ फैमिलीज जो कि पुअर और vulnerable section of the population को बिलोंग करती हैं उनको कवर किया जाएगा। आइडेंटिफिकेशन ऑफ बेनिफिशियरीज की जाएगी on the basis of socio economic caste census दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से। नाउ इस स्कीम को जो रिपोर्ट इसकी सामने आई है इसको राज्यसभा में पेश किया गया है और इस जो रिपोर्ट में मल्टीपल इरेगुलरिटीज को सामने लाया गया है, जिसमें नंबर वन पे आप देख सकते हैं absence of adequate validation controls, उसके बाद errors in the beneficiary database, unrealistic date of birth, duplicate PMJAY IDs, so on and so forth. आपको अलग-अलग चीजें देखने को मिली हैं। इन्हीं चीजों के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। Very very important to note, ये वाली जो स्कीम का टाइम पीरियड है, मतलब कि इसका ऑडिट का जो टाइम पीरियड यहां पे देखने को मिला है वो cag के द्वारा सितंबर दो हज़ार अठारह से लेकर मार्च दो हज़ार इक्कीस के बीच में जो स्कीम की इंप्लीमेंटेशन हुई है उसका ऑडिट देखने को मिला है। और दो हज़ार अठारह में ही हमें ये स्कीम, अ, सामने देखने को मिली थी, यानी कि जब से ये स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर आप देख सकते हैं सितंबर ayushman bharat लॉन्च्ड, उसी टाइम से लेकर दो हज़ार इक्कीस के मार्च तक का डेटा सामने आया है, यानी कि जब से शुरू हुई है तब से ही हमें इरेगुलरिटीज देखने को मिल रही हैं। वो इरेगुलरिटीज क्या-क्या हैं, वन बाय वन करके उनको देख लेते हैं। सबसे पहले जो कि बहुत शॉकिंग है, रिपोर्ट बताती है कि बहुत सारे डेड पेशेंट्स हैं, बहुत सारे मुर्दा मरीज हैं जो कि जिनको ट्रीटमेंट मिल रही है अंडर द पीएमजेएवाई। यहां पर बताया गया है कि बहुत सारे जो ये हमें केसेस देखने को मिले हैं, maximum number of such cases are reported from Chhattisgarh, Haryana, Jharkhand, Kerala and Madhya Pradesh. यहां पर इसको बहुत आसान भाषा में समझा जाए तो रिपोर्ट का यह कहना है, इलाज के दौरान अठासी हजार सात सौ साठ मरीजों की मौत हुई जो योजना के तहत कार्ड धारक थे, लेकिन इन मरीजों के इलाज से जुड़े कुल दो लाख चौदह हजार नौ सौ तेईस दावे यानी कि दो लाख के आसपास क्लेम्स को मृत्यु के बाद भी भुगतान किया गया। मतलब कि लोग मर चुके हैं लेकिन उसके बावजूद भी उनके अकाउंट्स में पैसा जमा किया जा रहा था। ये मामले ज्यादातर छत्तीसगढ़, हरियाणा, झारखंड, केरल और मध्य प्रदेश से जुड़े थे। इतना ही नहीं बल्कि रिपोर्ट ने साथ में यह भी बताया, एक और इरेगुलरिटी को सामने पेश किया है एक मरीज को एक समय में कई अस्पतालों में भर्ती होने से रोकने की कोई व्यवस्था नहीं थी। यानी कि अगर कोई भी कार्ड धारक है, अगर कोई भी मरीज है, वो एक दिन में कई अस्पतालों में जाकर योजना का फायदा लेता था। ऐसे मामले छत्तीसगढ़, गुजरात, केरल, मध्य प्रदेश और पंजाब में मिले हैं। ये दूसरी इरेगुलरिटी है जो कि रिपोर्ट के द्वारा सामने लाई गई है। नंबर थ्री पे इन्होंने ये कहा है जिसमें कि आधार कार्ड का मिसयूज हुआ है। छत्तीस ऐसे मामले सामने आए हैं जिसमें two registrations were made against 18 Aadhaar numbers और तमिलनाडु में अप्रॉक्सीमेटली सैंतालीस सौ इकसठ registrations were made against only seven Aadhaar numbers. आप लोग अंदाजा लगा लीजिए कि ऑलमोस्ट एक आधार नंबर पे अगर हम लोग औसतन देखें तो 600 से भी ज्यादा रजिस्ट्रेशंस हमें देखने को मिल रही हैं। मतलब कि आधार कार्ड जो कि कायदे से टेक्निकली यूनिक आइडेंटिटी होना चाहिए, उसके ऊपर आपको मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस देखने को मिल रही हैं। इसमें डेटा और भी स्टेट्स का है, लेकिन आपको हिंट लग गया होगा कि बेसिकली ये रिपोर्ट यहां पे कहना क्या चाहती है। जो एक और बहुत ज्यादा शॉकिंग रेवलेशन सामने आई है वो ये है, इसमें मोस्टली जो फील्ड वर्कर्स हैं उनकी इसमें कमियों को सामने लाया गया है, जिसमें कि बताया जा रहा है एक एक मोबाइल नंबर से साढ़े सात लाख लोग जुड़े हुए हैं और मोबाइल नंबर भी इन्होंने बहुत ही जेनेरिक मोबाइल नंबर का इस्तेमाल किया है। रिपोर्ट ये बताती है कि सात लाख उनचास हजार आठ सौ बीस लाभार्थियों को लिंक किया गया है with the mobile number that is nine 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 nine. उसके बाद एक लाख उनतालीस हजार तीन सौ लाभार्थियों को जोड़ा गया है विद दिस मोबाइल नंबर, जिसमें कि आपको टेन टाइम्स एट देखने को मिलता है। छियानवे हजार लाभार्थियों को जोड़ा गया है विद दिस मोबाइल नंबर, जिसमें कि आपको नाइन के बाद नाइन टाइम्स जीरो देखने को मिलता है। मतलब कि बहुत ही जेनेरिक मोबाइल नंबर्स का इस्तेमाल करते हुए अप्रॉक्सीमेटली साढ़े सात लाख, उसके बाद डेढ़ लाख, उसके बाद एक लाख और अप्रॉक्सीमेटली नौ लाख अस्सी हजार, नौ लाख पचासी हजार के आसपास आपको मामले देखने को मिल रहे हैं, जहां पे मोबाइल नंबर के साथ भी यहां पर बहुत ज्यादा हमें स्कैम देखने को मिला है। और भी इसमें मामले सामने आए हैं। साथ में यह भी कहा जा रहा है कि यह बहुत बड़ा मुद्दा है। क्यों? क्योंकि देखिए मोबाइल नंबर जो है वो आज के टाइम पे ऑलमोस्ट आपकी आइडेंटिटी के बराबर है। अगर आपके डेटाबेस को मान लीजिए सरकार को देखना है, तो मान लीजिए आपके पास कोई और नंबर अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में मोबाइल नंबर ही आपकी आईडी की तरह काम करता है। इस केस में अगर मान लीजिए एक मोबाइल नंबर पे मल्टीपल लोगों को रजिस्टर किया हुआ है, इस केस में क्या होता है, it may result in denial of scheme benefits to eligible beneficiaries. मतलब कि जिनको इस योजना के फायदे मिलने चाहिए थे उनको शायद योजना के फायदे नहीं मिलेंगे, लेकिन किसी और इंसान को इसके योजना के फायदे मिल सकते हैं। और यही प्रॉब्लम आती है जिसको हम लोग एक्सक्लूजन की प्रॉब्लम बोल देते हैं, जब एक मोबाइल नंबर पे मल्टीपल लोगों को रजिस्टर किया हुआ है। एक और जो कि चीज सामने आई है, ये भी ये बहुत ज्यादा शॉकिंग कम कहूंगा मैं, ये दिस इज स्लाइटली सरप्राइजिंग कि ऐसा देखने को मिला है। बहुत सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉइज इस ayushman bharat yojana के तहत फायदा लेने का प्रयास करते हुए देखने को मिले हैं। जबकि ये चीज बताई गई थी कि ये वाली जो स्कीम है ये केवल पुअर और वल्नरेबल फैमिलीज के लिए शुरू करी गई है, जिसमें 10 करोड़ पुअर और वल्नरेबल फैमिलीज को टारगेट किया जाने वाला था। लेकिन इसमें क्या देखने को मिला है, तमिलनाडु सरकार के पेंशन भोगी डेटाबेस की इस योजना के डेटाबेस से तुलना करने पर पता चला कि 1 लाख से भी ज्यादा पेंशन भोगियों को लाभार्थियों के रूप में शामिल किया गया है। मतलब कि तमिलनाडु गवर्नमेंट में काम करने वाले लोग जो कि फिलहाल पेंशन भी उठा रहे हैं सरकार से, उनको पीएमजेएवाई के तहत उनका पंजीकरण किया हुआ है। इन लोगों के लिए राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने बीमा कंपनी को करीब 22 करोड़ रुपए का प्रीमियम भुगतान किया है। तो ये भी देख सकते हैं, ये सारा का सारा टैक्स पेयर का पैसा है, जो आप लोग जान लीजिए कि ये सारा का सारा पैसा कहीं ना कहीं इन लोगों को जा रहा है जिनको कि नहीं मिलना चाहिए था। इसको हम लोग इंक्लूजन एरर बोलते हैं, मतलब कि वो लोग जो कि नहीं होने चाहिए थे सिस्टम में, उन लोगों को भी यहां पे बेनिफिट्स मिल रहे हैं। इसके बाद एक और नई चीज सामने देखने को मिली है, क्योंकि जो स्कीम है इसमें ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि जो फैमिली का साइज है वो क्या होना चाहिए। केवल ये मेंशन किया गया है कि सरकार 10 करोड़ फैमिलीज को बेसिकली ये फायदा देने वाली है, लेकिन सरकार का ये मानना था कि एवरेज फैमिली साइज 5 का होता है। कुछ कुछ केसेस में रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ये देखने को मिला है कि 43,000 हाउस होल्ड्स में size of the family was unrealistic. किसी किसी केस में 11 मेंबर्स की फैमिली देखने को मिली है, किसी किसी केस में तो 201 मेंबर्स की फैमिली भी देखने को मिली है। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं अगेन यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो भी वर्कर्स यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं वो ज्यादा मेंबर्स शो कर देते हैं, सरकार से पैसा ले लिया जाता है, इन लाभार्थियों के अकाउंट में चला जाता है और उसके बाद इनसे उस पैसे को विड्रॉ करके बेसिकली अपने पास रख लिया जाता है। तो ये सारा का सारा सिस्टम यहाँ पे बन रहा है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि पूरा, क्योंकि ये एक लूप होल था, सरकार ने फैमिली का जो हाउस होल्ड था उसका नंबर मेंशन नहीं किया था, उसी लूप होल का अब गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा कुछ और मुद्दे भी सामने रखे गए हैं, जैसे ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म अवेलेबल नहीं है, 15 दिनों में शिकायतों का निवारण नहीं किया जा रहा है। उसके बाद बहुत सारी गाइडलाइंस को भी यहाँ पे लाइटली लिया जा रहा है, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर, डॉक्टर्स, इक्विपमेंट वगैरह जो भी सरकारी अस्पतालों में होनी चाहिए वो चीजें अवेलेबल नहीं है। वो सब चीजें तो सामने लाई ही गई हैं, लेकिन ये कुछ बड़ी बड़ी चीजें थी जो कि CAG report के द्वारा सामने लाई गई हैं, जो कि पॉइंट आउट करती हैं कि किस तरीके से स्कीम्स का इंप्लीमेंटेशन सही तरीके से नहीं हो रहा। वेरी इंटरेस्टिंगली हेल्थ मिनिस्ट्री ने CAG ऑडिट रिपोर्ट आने के बाद ये कहा है कि मोबाइल नंबर वाली चीज कोई गलत नहीं है। इनका ये कहना है कि देखिए mobile number, same mobile number अगर होता भी है तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज असल में बेनिफिशियरी वेरिफिकेशन के लिए ये कोई मैंडेटरी फील्ड नहीं मानी जाती। लेकिन यहां पर मैं कहना चाहूंगा कि ये गलत है, क्योंकि अगर आप देखें तो मोबाइल नंबर आजकल आधार कार्ड से लिंक्ड होता है।
अगर आप मोबाइल नंबर सेम रख करके कर रहे हैं तो उस केस में किसी भी इंसान की जो यूनिक आईडी है वो कॉम्प्रोमाइज हो जा रही है। इन्होंने कहा है कि हम लोग मोबाइल नंबर के अलावा और भी चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, बट वहां पे आर्ग्यूमेंट ये आता है कि आधार नंबर के साथ भी तो हमें सेम खिलवाड़ देखने को मिला है, जहां पर आप देखें कि एक एक आधार कार्ड पे मल्टीपल लोगों को रजिस्टर किया गया है। सो बेसिकली जो यूनिक आईडी है वो तो हमें देखने को नहीं मिल रही, जो हेल्थ मिनिस्ट्री का यहाँ पे डिफेंस है वो कहीं ना कहीं गलत है। एंड वही प्रूव यही हो जाता है कि अल्टीमेटली इतनी बड़ी स्कीम है, इतना सारा पैसा इसमें लगाया जा रहा है, लेकिन वो सही तरीके से उसका इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा। दोस्तों आपकी क्या राय है हमें जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। cag के द्वारा कुछ और रिपोर्ट्स भी सामने लाई गई हैं, उनके ऊपर भी हम लोग डेडिकेटेड वीडियोस लाने का प्रयास करेंगे। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि इस रविवार के दिन समुद्र मंथन आपके लिए लाया गया है। यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो इस टेस्ट में आकर के एनरोल कर सकते हैं। ये सुबह साढ़े दस पे होने वाला है संडे के दिन। उसके अलावा सेपरेटली ऑप्शंस को परचेस करने का प्रोविजन भी आपको दिया गया है, आप इसको जाकर चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो एनसीईआरटी batches शुरू हो चुके हैं, इनमें जाकर के भी आप लोग एनरोलमेंट ले सकते हैं। और हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को देखना बिल्कुल ना भूलें, सो that आपकी UPSC से जुड़ी हुई डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो सकें। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.